बिस्मिल्लाइ रिमाने नहीं और असलाम लेकुम मेरा नाम उमर अजा है और HR के शोबे से वावस्ता हूँ और आप अगर मेरे बारे में और जानना चाहते हैं तो नीचे दिये गए मेरे LinkedIn के प्रोफाइल पर आप क्लिक कर सकते हैं और मेरे बारे में और information हासल कर सकते हैं यह जो इस वकत मैं प्रोफाइल आपके लिए पेश कर रहा हूँ यह अगें एक रिपोर्ट एक आई थी अभी मैं उसका आप गवर पेज भी दिखाता हूँ और उस रिपोर्ट में जाहिरा बहुत बड़ी रिपोर्ट है एक ट्रेंड्स के हवाले से हैं 2020 HR के जे ट्रेंड्स अगजिंड्स पर उसमें उनोंने उनोंने बहुत सारे मुलकों का जाइजा लिया है मुगतिन्स के ह glue पेज़िए कि हवाले से भी मुगतिफ एरियां पे उनोंने असर्वे किया है और किस तरह से उन्होंने अगेजेकरीर थggingुम्राइरे मालुमात अश्ल की हैं और उसके ब डाटा यहां पर नहीं होता इतना वैलेड डाटा नहीं होता और लेकिन जो बातें की जाती हैं वो normally हम उन्हीं के ऊपर बहुत सारी बातें already कर रहे होते हैं हमारी conferences में हमारे सेमिना's में या हमारी जो professional discussions होती हैं तो इसके अंदर से एक चोटा सा portion मैं नकाला कि ताइपस ऑफ डिवलपमेंट उपर्चिनिटीज ओफर्ड बाइ टॉप इमप्लाइर्स वर्ल्ड वाइट के जो दुनिया के जो बड़े बड़े इमप्लाइर्स हैं वो अपने जो स्टाफ है और एक्जेकिटिव्स हैं और इमप्लाइज हैं उनको किस किसम की डिवलपमेंट उपर्चिनिटीज परवाइट करते हैं कि वो अपने आपको मजीद बेतर कर सकें और अच्छी प्रड़क्टिविटी दे सकें अपनी ऑगनाईजेशन के अंदर यह जो रपोर्ट है यह इसका कवर पेज है HR Trends Report 2020 और Top Employers Institute ने यह दी उसका कवर पेज है आप Google करें तो यह आपको मजीद रपोर्ट मिल सकती है और अगर आपको इसकी डिटेल रपोर्ट चाहिए तो नीचे आपको मैट में अपना इमेल दे सकते हैं या मुझे email कर सकते हैं जो मैं आखर में आपको दिखाऊंगा तो मैं आपको यह report पेच भी सकता हूँ यह easily available है so kind of appreciation goes to these people who have done this report and provided us an opportunity to understand the trends in our perspective also so इसके अंदर जो एक portion था उसका क्योंकि बड़ी report है उसमें बहुत सारी चीज़े हैं लेकिन जो एक portion है उसका मैं सरफ उसके उपर हम बात करूँगा जिसमें उन्होंने जो development opportunities employers provide करते हैं अपने staff को worldwide वो कौन कौन सी है और उसमें category wise क्या importance है दुनिया भर में top employers की उसके उपर यह एक उन्होंने चार्ट बीच में दिखाया हुआ है types of development opportunities जो के मुखतलिफ मुलकों में मुखतलिफ रीजिंस में लोग जादा provide करते हैं मज़े का data है आप यह मेरी presentation करने का मकसद भी यह है कि जब आप इसको सुने और इसमें जो आपको मैं data दिखाऊं उसके बाद you can also kind of implement those ideas into your organization खास दौर पे HR के लोग और of course अगर entrepreneurs है owners है और वो यह सुन रहे हैं तो वो भी देख सकते हैं कि जो टौप के employers हैं जो टौप की organization हैं वो किस तरह से अपने ways को development opportunity परवाइड करती है और वो top इस लिए है क्योंके वो development opportunities प्रवाइड करती है और वो डिवलपमेंट ऑपर्चिनिस टू क्योंके प्रवाइड करती है इसलिए वो टॉप पे है तो अगर आप पाकिस्तान के परस्पेक्टर में भी यहां पर भी अच्छी ऑगनेजिशन को देखें जो के सस्टेंड डिवलपमेंट कर रही है और रेग और वो डिवलपमेंग का कोस्ट इंवालव होती है तो वो बहुत सारी अज कर पाते, लेकिन फिर बहुत को पता चले हैं जो के कास्ट इफेक्टिव हैं जनके ओपर बहुत ज़ीं आपके तोите एक उन तर्पास्ट किस अपर आप क्रणिशन का ओमेंटे哪裡 लिन जिए फर्व cost effective हैं कुछ ऐसी चीज़े हैं जो के जिनके उपर बहुत कम cost आती है तो वो हम भी अपने staff को दे सकते हैं अपने staff को उन opportunities से exposure दे सकते हैं जैसे although इस letter में यह सबसे कम है लेकिन यह बड़ी important job rotation program करती हैं top की जो organizations हैं कि वो एक ही employee जो हैं वो मुख्तलिफ jobs पे rotate करते रहते हैं मुख्तलिफ जगों पे वो जाते रहते हैं और पाकिसान में भी अक्सर जगों पे ऐसा होता है गो के कम होता है लेकिन वहां पे job rotation दी जाती है staff को ऐसे staff जो के they want them to to become head of departments or to become senior employees for them और आगे चलते हुए वो organization की किसी area को किसी जगा को भाग दोड़ संभाले किसी एक pretty independently उस जगा को संभाले तो वो उनको उनकी job को rotate करते हैं मुखतर जगों पे उनको भेशते रहते हैं जहां पे within the organization एक चीज़ का मैं बड़ा हमेशा refer करता हूँ जो मेरी एक previous organization भी है जहां पे हमने एक चुली काम किया था और क्रिसन बाउमान वहां पे job rotation बड़े junior level पे start हो जाती है जब आप staff आता है तो वो उसी वकत उसको मुखतलिफ areas में although एक बड़े छोटे पर माने पे की जाती है orientation के level पे की जाती है लेकिन वो rotation ही बहुत thorough orientation होती है बहुत दिनों तक वो जलती रहती है और मुखतलिफ departments में खास departments में लोग जो हैं जो young graduates होते हैं जो नई अभी आए हैं system managers हैं या management trainees हैं मुखतलिफ departments में जाते हैं और मुखतलिफ departments के बारे में सीखते हैं उसके दो फाइदे होते हैं job rotations के एक तो बड़ा मज़े का फाइदा एक तो यह है कि उनकी ownership बढ़ जाती है उसके साथ company के साथ ownership बड़ी strong हो जाती है क्योंकि उनको बड़ा intricate details का पता चल जाता है कि कैसे मुखतलिफ departments का हम करते हैं दूसरा उनको यह फाइदा होता है कि आगे चलके वो staff जो है जो मुखतलिफ departments में जाता है वो choose भी कर सकता है और कि वो किस department में ज्यादा बेतर आगे चलके वो कैसे बेतर perform कर सकेगा और जब वो senior department head level पर पहुँचता है तो फिर मुखतलिफ departments के साथ उसकी जो interaction है जो उसके साथ उसकी collaboration है वो भी बेतर हो जाती because he or she knows what is happening in other departments and how to handle those people who are into different departments तो उसको जो असान उन्फास में जो कहते हैं पुद्दू नहीं लगा सकता और यह कैसी बातें का रहे हैं तो उसको पता होता है यह मैं कर सकता हूँ मुझे पता है कि मैंने भी यहां से time गजा रहा है so that's one area then peer support programs करते हैं कि जो आपके दूसरे साथी हैं आप ही के department में या दूसरे departments में उनका एक support network शुरू हो जाता है कि वो एक दूसरे को guide भी कर सकते हैं एक दूसरे को mentoring भी कर सकते हैं और एक दूसरे को मुखतलिफ जावियों से support कर सकते हैं so peer support program का अगर हम पाकिसान में लगाना चाहें तो यहां पे अगर आप समझना चाहें इसको proper तरीके से तो वो यह कहता है peer support program कि एक department के लोग या दूसरे department के लोग आपसे मिलके या एक ही department के लोग आपसे मिलके एक दूसरे को जो कुछ उन्होंने सीखा हुआ होता है जो कुछ उनको आता है जो उनकी key scale है वो दूसरे लोगों को transfer कर देते हैं और इस तरह से एक खुबसूरत network within the organization बन जाता है तो वो जो एक हमारा एक दुखडा होता है कि हम लोग बहुत चीज़े हमारे में पता है तो हम सिर्फ अपने पास ही रखते हैं तो जब organizational level पे ये peer support program बनेगा तो वो बहुत सारी चीज़ें जो के लोग share नहीं करना चाहते वो share भी कर सकेंगे अपनी initiatives को और अपनी learnings को gamified learning अच्छा ये बड़े मज़े की चीज़ है जो के दुनिया भर में अब हो रही है पाकिसान में भी अब बहुत कम पेमाने पर है लेकिन हो रही है पाकिसान में भी के जहां पे gamified learning होती यानि के बहुत सारी games के थुरू learning के जाती है पाकिसान में normally जो की जाती है वो trainers आके करते हैं जो कोई irrelevant game अब उनके program के हवाले से या उनकी जो कुछ सिखाना जाते हैं उसके हवाले से कराते हैं उससे कुछ message देना जाते हैं स्टाफ को जिसमें team work एक बहुत मशूर की बहुत मशूर games हैं problem solving की बहुत मशूर games हैं लेकिन जो अब निया concept आ रहा है जो के recruitment के वकट भी इस्तमाल किया जाता है organization में वो application based games होती हैं जिसमें बहुत सारी levels होते हैं और उन levels को cross करते हुए जो staff है वो बहुत सारी learnings उसमें करता है so इसके उपर कभी मजीद detail से ही बात करेंगे gamified learning is in itself is a huge huge thing जो के develop हो रही है then international exchanges होते हैं जो के multinational organizations हैं या उनके जो offices हैं पाकिसान में या पाकिसान से बाहर वो मुखतलिफ organizations मुखतलिफ अपने जो sub offices हैं मुखतलिफ regional office हैं उसमें भी लोगों को भेजते हैं kind of rotation करते हैं उसके अंदर भी उसके इलावा जो international exchanges अगर किसी के पाकिसान से बाहर offices नहीं हैं तो वो मुखतलिफ दूसरी कंपनियों के साथ भी collaborations होती हैं हो सकती हैं के उनका स्टाफ वहां पे जाके learning कर सके जैसे खास तोर पे GE वालों ने ये बड़ा concept किया था जब उन्होंने six sigma को introduce कर वाया और उसके बाद Motorola University के अंदर ये बहुत सारे मुखतलिफ कंपनियों के लोग जाके वो learning करते थे इसी तरह पाकिसान से बाहर मुखतलिफ यूनिवर्सिटियां हैं जो के जो हमारा स्टाफ है यहां से वो उनको उन यूनिवर्सिटीज में kind of small courses के लिए learning and development के लिए भेजा जा सकता है तो ये एक बड़ा international exchanges एक बहुत ही खुबसूरत initiative है जो कि अगर organization करते हैं जो जो बड़ा फाइदा वो यह होता है कि organizational जो staff है उसका outlook बहुत बढ़ जाता है just just imagine कि आप एक ही company में काम करी जा रहे हैं करी जा रहे हैं लेकिन आपको दूसरी जगह पर एक एक दफ़ाँ जपान गया एक course के लिए और Go के organization नहीं तो नहीं बढ़ाता लेकिन एक selection होई थी एक course में तो वहाँ पर गया और जो मैंने वहाँ पर दो हफ़ते में सीखा and that was out of this world and that such somehow changed the whole perspective for me to look at the organization and how I can change few things into the organization and when I came back I tried to implement those things into my organization ना सिरफ उस organization में जहां पर होते हुए मैं गया था बलकि जब उसके बाद मैंने organization change की बलकि अभी तक मैं उसमें बहुत सारी ऐसी चीज़े हैं जो अभी तक वो learnings जो हैं बड़ी ताजा है तो आप भी जब अपने staff को भीजते हैं या आपने से जब बाहर आप जाते हैं तो you see different things happening into different countries उनके social level पर उनके organization level पर तो आप देखते ही देखते हैं सीखते हैं लेकिन social level पर भी आप देखते हैं और अगर आप open mind के साथ उसको वापस आएं और उसको छोटी-छोटी chunks में आप implement as it is implement बाहस अगात नहीं हो पाते हैं जाथ नहीं हो पाते हैं लेकिन अगर आप implement आए करने ही कोशे करें तो they will tremendously enhance your own outlook towards your own company your own profession, your own kind of workplace जहां पे आप काम कर रहे हैं अगर वो आप चीज़ें आके दुबारा implement करने ही कोशे करें और उसमें बास अगर हमें सबसे बड़ा जो खत्रा होता होई होता है कि यहां पे हमारा culture वैसा नहीं है यहां पे मैं कैसे यह करूंगा यहां पे पैसे नहीं देती company और मुझे इसके लिए investment नहीं करेगी company तो वो ऐसी चीज़ें ना करें बहुत सारी चीज़ें जो कि पैसों के बगहर हो सकती है जो कि आप अपने लेवल पे आप कम असकम यह तो कर सकते हैं कि उसको लोगों को खास तार पे-चार के लोगों के बात करूंगे खास तार पे-चार के लोग के आके वो उसको company में प्रोग्राम्स करवा सकते हैं और इस तरह से लोग बाकी लोगों को भी उस लेवल पे लेके आ सकते हैं जहां पे वो खुद आके पहुँचे और हो सकता है जब उनका support network organization के अंदर बढ़े तो pressure इतना बढ़े कि वो अगर कि पैसे लगाने वाली चीज़ है तो वो भी करवाई जा सके then there mentoring programs होते हैं organization के अंदर mentoring programs क्या होते हैं जहां पे organization जो है वो mentors assign कर देती है individuals को और एक बड़ा मज़े का concept है reverse mentoring है जहां पे जो young लोग हैं जो young graduates हैं जो के या जो junior level पे के लोग काम करें लेकिन उनकी खास skill है जो के बड़े जो senior लोग हैं वो उस skill पे नहीं पहाँ पाए या उनके पास वो skill नहीं है खास दोर पे आजकल के environment में जहां पे the technology has revolutionized all the concepts तो बहुत सारी जो senior staff है जो director level लोग बैठे हुए हैं उनके पास वो technology की उस तरहां से learning नहीं है उनके पास वो learning नहीं कर पाए और उनको वो जो skill है वो बहुत अची जैसे अभी मेरे पिछले दिनों ये एक साहब बता रहे थे कि उनको coding नहीं आती लेकिन उनके अपने एक junior staff से जिसको coding आती थी उससे एक program बनवा लिया और उसने उनको सिखा भी दिया कुछ हाथ तक सिखाया भी और लेकिन उसनी नही है इस पर coding कर दो so so यह एक just a very short example of reverse mentoring but जो organizations इसको institutional level पर लेके आती हैं वो ये करती हैं कि बकाइदा इसका reverse mentoring program शुरू कर देती हैं जहां पर जो senior लोग हैं उनको junior लोगों से सीखना पड़ता है सीखाया जाता है और इसी तरह mentoring programs of course जो organization में जो usual mentoring programs चलते हैं कि अगर आप senior HR क head है director है आप CFO है याप commercial के head है तो आपने of course जिंदगी में बहुत कुछ देखा है बहुत सारी ऐसी चीज़े हैं बहुत सारी टेक्नीक्स हैं so regular basis पे you become a mentor of one, two, three, four people into the organization and you transform your learning to those people who are new to the organization or perhaps they do not know or perhaps they have the capability to replace you into the future replacement में थोड़ा सा कान खड़े गाते हैं कि में जी आपको replace कोई करेंगा लेकिन of course that's the true leadership that's the true mentoring because आपने भी आगे move करना है साई जिंदगी तो आँ नहीं बैट रहे हैं अगर आप किसी को देंगे अपनी learning तो फिर वो काम कर पाएगा तो फिर आप भी आगे move कर पाएगे आप वहीं पर रहे हैं नहीं रह जाएंगे then there is graduate traineeships programs होते हैं जहां पर organizations जो हैं वो अपने staff को graduations के लिए भेजते हैं ये इसका एक मतलब ये भी है कि आप अपने staff को graduations मुखतर युनिवरसिटी में भेजते हैं जहां पर वो जाकर graduation करके आते हैं और अगर उन्होंने कोई खास subject नहीं पड़ा हुआ या subject कि उसकी उनकी skill नहीं है और उनके profession के लिए वो चाहिए तो organizations को रहाते हैं और दूसरा इसका other side है वो ये है कि जो graduates है organization universities के अंदर वो उनको आप अपने future employee बनाने के लिए you invite them to your to your organizations and give them some kind of internships and opportunities to perform and learn from the practical experience of the organization and when they are ready they can join the organization when they are done with their graduation they can join to the organization तो ये इसके समके program होते हैं जो के जो skill shortage है या जो talent hunt है उसमें आपको help कर सकते हैं then internships बड़ा common चीज है दुनिया भर में होती है देखें इसका number भी जो है 90% 96% 5% से अबब भी जा रहा है तो internships पूरी दुनिया में होती है और सारी दुनिया करवाती है पाकिसान में भी of course बहुत जादा होती है internships programs होते है then competency-based trainings होती है यह उसके मेरे नीचे आगया competency लिखावा है competency-based trainings होती है जो के बहुत मशूर है बहुत important है आप देखें यह it is up to the highest level like 98 level percent organizations जो है जो top की organization है वो competency-based training करवा रही होती है कि आपको competency develop हो जाए आपके उस काम करने में अगर आपको supply chain के हवाले से है या engineering की है finance की है HR की है anything which is directly related to your profession your work at in that office in that job description तो उसके उपर आपकी training करवाई जाती है organizations खास तोर पे इसके उपर और ज्यादा करना चाहिए और यह ज्यादा चीज़ करने चाहिए because उसी के लिए वो आए हैं उसी के लिए वहाँ पर काम कर रहे है organizations, universities में तो वो उनको of course theoretical वो पढ़ लेते हैं अच्छा पढ़ लेते हैं लेकिन जो competencies develop करनी हैं वो organization के अंदर आके करती हैं और organization को इसके उपर थोड़ा सा ज्यादा effort करना चाहिए करती भी हैं top के organization करती हैं उसके लिए और आप भीगा सकते हैं और जो last one है वो of course soft skills है और जो soft skills है और दुनिया भर में होती हैं दुनिया भर रिसकी ओपर करवा रहा है अच्छा अब यह soft skills जो हैं अच्छा अब यह basically आपके सामने एक data आगया कि जो दुनिया भर की top organizations हैं वो किस किसम क development opportunities अपने staff को रवाइड करते हैं now you can judge in your organization what are you currently providing what ideas you have got from this that you want to implement this into the into your organization so यह नहीं है कि आप सारी of course सारी करना बड़ा मुश्किल होता है लेकिन इसमें से अगर आप दो तीन देखें यह जो competency based trainings हैं और soft skills है यह जातर इस पर लगता है कि आपकी पैसे लगते हैं हाँ लगते हैं इससे पैसे लेकिन यह बहुत जादा लोग करवाते भी हैं organization में ल थोड़े से कान उनके खड़े जाते हैं कि यार नहीं यह जो इस पर cost लगेगी और यह जो implies को जो हम क्यों training करवाएं तो HR का रूल है although उन्होंने उनको समझाना भी है कि यह इस तरह से training हो सकती है और यह इससे बहुत साथा फरक पड़ेगा लेकिन उसके इसमें से बहुत स इसमें गेम में यह तीन चीज़े हैं यह ऐसी हैं जिन पर कोई खास cost नहीं आएगी आपकी आपके mentoring program पर क्या cost आए इंटरनली लोगों को आपने mentor बना दिया और उन्हीं को trainer बना दिया और अपने लोगों को trainee बना दिया जो और लोग है और आपस में उनका एक खास वो भी तरीके से HR वाले इसको handle करते हैं तो that can be a very good thing. Job rotation जो है वो बहुत खुबसूरा चीज़ है वो आपको बड़ा long term फादा देती है उसमें बहुत जादा of course cost नहीं आती organizations की और इसी तरह peer support program जो है वो बड़ा important है वो उसमें कोई cost नहीं आती और उसमें लोग जो है वो एक soft skills पाकिसान में बहुत जादा हो चुकी है और मैं अगर एक बड़ा genuine सार बड़े मज़े का comment है पाकिसानी लोगों के हवाले से और पाकिसान के जो professionals हैं हम soft skills में लगता है कि हम बहुत बुरे हैं लेकिन इतने बुरे नहीं हैं इतने बुरे नहीं हैं हमें बहुत सारी चीज spending है लोगों के बारे में जब लोगों को generally पता ही होता है बहुत सारी चीज़ें पताती हैं और वो खुद ढून लेते हैं मतलब हमारा एक kind of समझने हम इसको इमान का हिसा समझते हैं अप पॉर्स इलम को इमान का हिसा और दो नजर आता है मतलब यह बात पर आप हंसें के भी मसला आता है वो जो इस्तमाल करने वाली जगा है वहां पे HR का company के owner का CEO का का काम आता है कि वो उनको उन चीज़ों को इस्तमाल करने की practice करने की opportunities भी provide करें जब वो opportunities परड़े करते हैं तो our people are they can do a lot of things so इतना सदा आपको soft skills पर लगाने की जोतनी है इतना सदा आपको competencies पर लगाएं लेकिन अगली slide पर आपको एक और चीज़ भी बताया लगा हूं जो कि soft skills के हवाले से ही मजब एक kind of वो है कि soft skills की understanding बड़ी जरूरी है हमारे अंदर कि हम soft skills को भी understand करें although soft skills वो चीज़ है जो machines cannot defeat them हाँ machine आप बहुता ही ले लेंगे but soft skills पर machine नहीं काम नहीं कर सकती यहाँ पर humans को beat नहीं कर सकती machine नहीं लेकिं soft skills की understanding बड़ी जरूरी है soft skills होती है soft skills में वो हैं जहां पे competency these are competencies वो हैं competencies बढ़ा दें आपकी वो competencies हैं जो कि आपको कहां help करें आपकी performance को बेतर करें आपकी work productivity को बेतर करें आपकी energizing को बेतर करें आप बेतर energize रो और आप understand कर सकें अपना perspective of work यानि आपका का काम का रोल क्या है और आप किस तरह से बेतर तरीके से काम कर सकते हैं organization के अंदर आपकी productivity कैसे बेतर हो सकती है your what is your role now and what is your role in future how you can increase your kind of output as an individual and as a professional so उसके अंदर soft skills soft skills को understand करना बड़ा जरूरी है कि यहां से और वो soft skills आप as an HR department अगर आप HR department से तालुक रखते हैं तो आप अपने department में अपने organization के अंदर खुछ से शुरू कर सकते हैं बहुत सारी इसी चीज़ें खुछ से शुरू कर सकते हैं उसके उपर आपको बहुत ज़्यादा consultants को बहुता था ट्रेंडर्स को बलाने की भी जो होती है वो आता है ट्रेंडर आकर पाथ आप यह अपकी चला जाता है कुछ देर कि इंदर एक दिंमे दो दिन में आपको गिमिशन में खलाएं चलाए जाएका चला जगाएं आप बड़े खूश होंगें बड़े बड़ी It is your responsibility at the end कि जहांपे अगर आप ये दुबारा देखे वो जो skills हैं आपकी वो आपकी उसके अंदर चली जाएंगी यहांपे आजाएंगी तो आपको mentoring प्रोगामा उसके बाद शुरू कर सकते हैं आप job rotation शुरू कर सकते हैं जिसमें काम पैसे लगते हैं और उसके बाद कभी कभी आप मुगा जैका बनलने के लिए किसी ट्रेनर को भी बुला लें कि हाँ याँ मतलब कोई नया perspective आया तो हम बताओ क्योंकि आफकोर्स ट्रेनर जुरूरी होते हैं उनका एक बड़ा perspective होता है वो देखते हैं मुक्तलिफ organizations को देखते हैं परस्पेक्टिव में बता देता है तो वो that helps the organization राइट तो ये एक जो उसके अंदर रपोर्ट के अंदर एक चोटा सा डेटा था मैंने उसको थोड़ा सा असान अलफाज में कोशिश किये अपने perspective में पाकिसान के perspective में तो उसको बता सकूँ तो बहुत शुक्रिया आपका I hope you have liked this short program और अगर आपका comment है या आपको बात लिखना चाहते हैं तो मेरे email दिया गया है और नीचे दिया गये comment section में भी आप दे सकते हैं तो बहुत शुक्रिया खुदा हाफिस